Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है, ये वन आवर का चार्ट है और जिस तरीके से डाउन साइड का हमने मोमेंटम एक्सपेक्ट किया था मार्केट में वो नहीं आया। अभी वो हमने एक्सपेक्ट क्यों किया था और पूरा हम यहाँ पर analysis डिस्कस करने वाले कि कल यहाँ पर हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं और आज मैंने यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड किया। तो सिंपल अगर आप वन आवर के चार्ट में ही देखोगे तो प्राइस एक क्लियर ट्रेंड दिखा रहा है कि मार्केट एक अच्छा सा impulse move, retracement, impulse move, retracement और यहाँ पर से और एक अच्छा डाउन साइड में मूव आ सकता है और यहाँ पर से भी हम फॉल का एक्सपेक्टेशन रख रहे थे जो कि आज हमें नहीं मिला। अभी मैंने यहाँ पर ट्रेड किस तरीके से किया, अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो मैंने आपको सिंपल बोला था मेरा व्यू यहाँ पर से डाउन साइड का है और सिंपल मैंने आपको एक लेवल बोला था, ये एक इंपॉर्टेंट स्विंग लो है ऐसे मैंने बोल के रखा था क्योंकि मार्केट इतना बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ, देन प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेके एक अच्छा बुल रैली लगाया। इसी वजह से ये एक इंपॉर्टेंट लेवल चार्ट के ऊपर होने ही वाला था। मैंने बोला था कि अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है या फिर रेंज में भी ओपन होता है तो मैं इस वाले लेवल पर एक पुल बैक देखने वाला हूँ और यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेने वाला हूँ। तो फाइव मिनट टाइम फ्रेम में जैसे ही प्राइस ने यहाँ पर रीच किया, मैंने यहाँ पर कुछ पुट्स बाय कर लिए थे। यहाँ पर मैंने बाइंग का ट्रेड लिया हुआ था, ऑप्शन बाइंग की थी क्योंकि मैं एक मोमेंटम एक्सपेक्ट कर रहा था। देन यहाँ पर से मार्केट एक अच्छा सा नीचे भी गिरा, अपने क्लोजिंग तक भी गया था, फिर भी मैंने यहाँ पर अपनी पोजीशन क्लोज नहीं की, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट चल रहा था, बट मैं एक बड़ा मोमेंटम डाउन साइड में एक्सपेक्ट कर रहा था जो कि मैंने आपको कल भी आपके साथ में शेयर किया हुआ था, बट वो हमारे हिसाब से नहीं गया। मैं यहाँ पर एग्रेसिवली स्टॉप लॉस भी ट्रेल नहीं कर रहा था, इसी वजह से लगभग जब प्राइस ने ये प्रीवियस स्विंग लो को तोड़ा तब यहाँ पर मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ और छोटे से प्रॉफिट में यहाँ पर से मैं बाहर निकल गया। तो कुछ इस तरीके से आज मैंने अपने पोजीशंस को मैनेज किया और यहाँ पर से प्राइस ऊपर जा रहा था तो यहाँ पर मेरा बाइंग का कुछ भी मूड नहीं हो रहा था और analysis भी नहीं बन रही थी, इसी वजह से मैंने यहाँ पर बाइंग नहीं की। अभी सिंपल हम यहाँ पर कल किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, तो अगर आप देखोगे सिंपल आपको यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन दिखाई देगी। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस हर बार यहाँ पर से गिर रही है, रिट्रेसमेंट ले रही है, गिर रही है, अगेन रिट्रेसमेंट, अगेन गिरी और यहाँ पर से भी ये एक रिट्रेसमेंट हो सकता है। हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकती, इसी वजह से मैं आपको आज यहाँ पर लॉन्ग के भी ट्रेड्स बताने वाला हूँ और शॉर्ट के भी ट्रेड्स बताने वाला हूँ। और अगर आप देखोगे अभी इस वाले ट्रेंड लाइन को प्राइस यहाँ पर से ब्रेकआउट करने का ट्राई कर रही है। सिंपल ये एक इंपॉर्टेंट स्विंग हाई मेरे लिए होने वाला है। अगर प्राइस 17,160 के ऊपर निकलता है तो मेरे लिए यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स एक्टिव हो जाएंगे और डायरेक्टली हम यहाँ पर ये जो प्रीवियस स्विंग हाइज है इसके रिस्पेक्टिवली टारगेट्स रख सकते हैं। तो यहाँ पर से आपको लॉन्ग साइड का तो analysis पता चल गया होगा। अभी अगर हमें शॉर्ट करना है तो आपको सिंपल यहाँ पर एक राइजिंग वेज पैटर्न दिखाई दे रहा होगा कुछ इस तरीके से।
अभी अगर प्राइस यहाँ पर से राइजिंग वेज पैटर्न का यहाँ पर से ब्रेकडाउन करके नीचे आ जाता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। तो इस लेवल के ऊपर हम लॉन्ग जाएँगे और यहाँ पर अगर ये rising wedge pattern down side में ब्रेकडाउन करता है तो हम कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेने वाले और कुछ इस तरीके के ट्रेड्स यहाँ पर निफ्टी में बन रहे ठीक है तो ये दो ही ट्रेड्स है मेरे लिए और अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी के ऊपर बात कर लेते हैं। अगर हम बैंक निफ्टी की बात करेंगे तो बैंक निफ्टी में भी हमने डेली टाइम फ्रेम में एक बड़ा मोमेंटम डाउन साइड में हम बात करी थी कि एक नीचे के साइड में एक रेड कैंडल बन सकती है, बट वो नहीं बनी। अभी हमें यहाँ पर एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि मार्केट हमारे analysis को नहीं फॉलो कर रहा, तो कुछ हमें यहाँ पर हमारे analysis में हम कह सकते हैं कि चेंजेस करने पड़ेंगे और यहाँ पर कुछ चेंजेस भी करने की जरूरत नहीं है। ट्रेंड आपके सामने, आप यहाँ पर देख सकते हो कि नीचे गिरा रिट्रेसमेंट और यहाँ पर से मार्केट नीचे गिर सकता है और अगर प्राइस यहाँ पर से ऊपर भी जा सकता है, कर ऊपर जाएगा वो भी बताने वाला हूँ, पूरा analysis आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर एक इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बन रही थी, हमने बात की थी कि अगर ये डाउन साइड में ब्रेकडाउन करती है तो एक अच्छा डाउन साइड में फॉल आ सकता है, बट अगर आप देखोगे तो लगभग तीन चार दिन मार्केट यही इसी एक जोन में फंसा है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि कंटिन्यूस एक ही जगह पर तीन कैंडल्स बन रही है, तो उस वाले सिचुएशन में हमें क्या करना है, सिंपल हमें ये जोन यहाँ पर मार्क करके रखना है। ये हो गया हमारा यहाँ पर रेजिस्टेंस वाली ट्रेंड लाइन और ये हो गई हमारी यहाँ पर सपोर्ट वाली ट्रेंड लाइन। आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट इसी के बीच में ट्रेड कर रहा है। अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट भी टाइम फ्रेम में जाएँगे तो आपको ये रेंज मिल जाएगी जहाँ पर से मार्केट हम कह सकते हैं कि रिजेक्शन ले रहा है और सपोर्ट ले रहा है। और सिंपल हम इसी रेंज को ट्रेड करने वाले, सिंपल अगर कल मार्केट लगभग 39,130 का जो लेवल है यहाँ पर से ब्रेकआउट कर देता है तो इसके ऊपर हम लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। फर्स्ट टारगेट हमारा ये स्विंग हाई होने वाला है और अगर प्राइस यहाँ पर से भी ब्रेकआउट कर देता है तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट मार्केट प्रोफाइल का लेवल है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर सकता है और एज ए टारगेट का भी काम कर सकता है। और अगर ये भी लेवल यहाँ पर से ब्रेकआउट हो जाता है तो नेक्स्ट लेवल ये होने वाले। तो ये दो लेवल्स यहाँ पर thirty nine thousand four hundred and thirty three और 39,600, ये दो लेवल्स हमारे चार्ट के ऊपर मार्क होने ही चाहिए। अगर यहाँ पर से ब्रेकआउट देता है तो ये तीन टारगेट्स के लिए हम यहाँ पर काम कर सकते हैं, ठीक है। और हम यहाँ पर शॉर्ट कब जाएंगे, जब हमारे कंसोलिडेशन का लो जो है वो यहाँ पर से ब्रेकडाउन हो जाएगा तो इसके नीचे हम यहाँ पर शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। तो यही सिंपल पूरा पूरा analysis बन रहा है। ये दो ही ट्रेड्स मैं यहाँ पर बैंक निफ्टी में भी लेना चाहूंगा। अभी यहाँ पर से स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक है रिलायंस। रिलायंस हमारे लगभग हर रोज ही वॉच लिस्ट में होता है। हमने बात की हुई है कि एक अपने इंपॉर्टेंट लेवल पे ट्रेड कर रहा है। अगर आप यहाँ पर देखोगे हमने ये वाली रेड कैंडल पे ट्रेड किया है, यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटीज ली हुई है। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो आपको पता होगा कि किस तरीके से लिया। अगर आपको जानना है तो आप प्रीवियस वीडियोस देख सकते हो मार्केट analysis के। अभी सिंपल अगर आप देखोगे इस वाले ट्रेंड लाइन पर यहाँ पर बहुत ही ज्यादा वोलेटिलिटी मार्केट दिखा रहा है। यहाँ पर डाउन साइड में फेक ब्रेकडाउन हुआ, अप साइड में फेक ब्रेकआउट हुआ, देन प्राइस अगेन नीचे आ गई और यहाँ पर रीटेस्ट कर रही है। अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर देती है तो यहाँ पर और भी नीचे फॉल हमें रिलायंस में देखने को मिल सकता है। बट अगर ये भी एक फेक ब्रेकडाउन हो जाता है तो अपसाइड में भी मोमेंटम अच्छा बन सकता है। किस तरीके से ट्रेड करना है मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। सिंपल हमें 15 मिनट चार्ट में जाना है और अगर आप देखोगे तो ये वो इंपॉर्टेंट लेवल है और यहाँ पर बहुत ही अच्छा ट्रेंड लाइन भी बन रही है और ये हमारी है हॉरिजॉन्टल लाइन। अभी अगर ये अपसाइड में ब्रेकआउट दे रही है तो हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। अगर ये डाउन साइड में ब्रेकडाउन कर रही है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटीज ले सकते हैं। इतना सिंपल यहाँ पर सेटअप्स बन रहे हैं। अभी नेक्स्ट जो चार्ट है वो H D F C bank. H D F C bank हमने कल भी यहाँ पर हमारे analysis में रखा था, हम कह सकते हैं कि वॉच लिस्ट में रखा था। प्राइस एक इंपॉर्टेंट हॉरिजॉन्टल लेवल पर है, आप देख सकते हो टाइम टू टाइम प्राइस यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है और अभी भी प्राइस यहीं पर कंसोलिडेट कर रहा है और यहाँ पर आके एक बहुत ही अच्छा 15 मिनट टाइम फ्रेम में हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस एक बहुत ही अच्छे से यहाँ पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा है और बहुत देर से यहीं पर कंसोलिडेट कर रहा है। अभी लॉन्ग साइड अगर आपको जाना है तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि 1417 का जो लेवल है, अ, 1417 का, इसके ऊपर हम लॉन्ग जा सकते हैं। बट शॉर्ट की बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है क्योंकि मार्केट यहाँ पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा है। अगर प्राइस यहाँ पर लगभग 1400 का लेवल ब्रेक डाउन करता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटीज ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा ट्रेड यहाँ पर बन सकता है। ठीक है, तो ये है मेरे स्टॉक्स के analysis और निफ्टी और बैंक निफ्टी के analysis. होप कि आपको ये analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ टेलीग्राम के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.